श्री गणेशाय नमः। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको भगवान गणेश जी का बहुत ही अच्छा उपाय बताऊंगा। दोस्तों, इस उपाय के करने से संतान, पुत्र की प्राप्ति, नौकरी, रोग दूर होगा, शत्रु हार मानेगा, हर मनोकामना आपकी पूरी होगी। बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली उपाय हैं, आपको जरूर करना चाहिए। सिर्फ पांच बुधवार यह उपाय करने से आपको लाभ दिखेगा। पांच बुधवार का यह उपाय बहुत ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। इस उपाय के करने से जिनको संतान प्राप्ति में परेशानी आ रही है, दिक्कतें आ रही है, संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही, या जिनकी हर कार्य में रुकावट आ जाती है, कर्ज चढ़ता जाता है, कर्ज नहीं उतर रहा, या धन की प्रॉब्लम है, तो उनको यह उपाय जरूर करना चाहिए। इस उपाय के करने से शीघ्र ही लाभ मिलता है, आ रही सारी रुकावटें, परेशानियां दूर हो जाती हैं। पूरे नियम और श्रद्धा के साथ में अगर आप ये उपाय करेंगे तो भगवान गणेश जी जल्द ही आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। कुंडली में आपके में संतान और धन का योग नहीं है, तब भी आपको यह उपाय बहुत लाभ देगा और आपकी मनोकामना पूरी होगी। आपको यह उपाय जरूर करना चाहिए। बुधवार के दिन सुबह उठते ही सर्वप्रथम अपने हाथों को देखें, उसके बाद में धरती माता को प्रणाम करें। उसके बाद में आप हाथ जोड़ करके भगवान श्री गणेश जी के इस मंत्र का जाप करें। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रवाह निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा। सुबह उठते इस मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। भगवान गणेश जी का हाथ जोड़ करके नमस्कार करें। ओम गंगणपति नमः मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। भगवान गणेश जी से प्रार्थना करें कि हे प्रभु, हमारे सभी विघ्न, सभी व्याधाओं का नाश करें, हमारे ऊपर अपनी कृपा दृष्टि बनाए रखें। उसके बाद में आपको स्नान करना चाहिए। श्री गणेशाय नमः मंत्र का जाप करते हुए, गंगणपति नमः मंत्र का जाप करते हुए स्नान करें। स्नान के बाद में आप पार्क जाएं और वहां से थोड़ी सी हरी दुर्वा लेकर के आएं, उसे गंगाजल से धोकर के रख लें और पांच या दो मोतीचूर के लड्डू, जो मोदक बोलते हैं, वह मोदक लेकर के जरूर आएं। उसके बाद में आपको सूर्य भगवान को जल अर्पण करना है। प्रत्येक पूजा से पहले गणेश जी का ध्यान और सूर्य भगवान को जल अर्पण जरूर करना है, जिससे किसी भी प्रकार की कोई विघ्न आपके इस उपाय में ना आए। उसके बाद में जब आप हरी घास ले आए तो अगर बेलपत्र का एक पत्ता मिल जाता तो वो भी ले लें, नहीं तो आप मीठा पान ला सकते हैं। अगर मीठा पान भी ना ला सके तो हरी मूंग, थोड़ी सी हरी मूंग रख लें।
गुड़ और घी, ये सामान आपको रख लेना है। आपको क्या करना है, जो बेलपत्र के पत्ते हैं, देखो बेलपत्र के पत्ते ले लो या आग के पत्ते, और आग के पुष्प भी मिल जाते हैं जिसे मदार बोलते हैं, तो उसका बहुत ही अच्छा प्रभाव है। ग्यारह पुष्प उसके भी आप रख सकते हैं। इस पूजा में मदार की जो पुष्प है उसका बहुत महत्व है। कहीं ना कहीं से अगर मिल जाए तो आपको जरूर लेने चाहिए, नहीं तो आप गुलाब के फूल ले लें। और जो बेलपत्र हैं उनको धो करके श्री गणेशाय नमः, श्री गणेशाय नमः इस मंत्र को लिख करके उन पत्तों पर रख लें सफेद चंदन से। अब आपको क्या करना है, भगवान गणेश जी के सामने बैठ जाएं, हाथ में जल लेकर के संकल्प करें कि हे प्रभु, हम अपनी मनोकामना के लिए यह उपाय कर रहे हैं, आप हमारी मनोकामना पूरी करें। जो भी आपके मन में कामना है वह आपको बोल लेना है और भगवान गणेश जी के सामने आपको शुद्ध देसी घी का दीपक जला देना है। उसके बाद में आपको बेलपत्र भगवान गणेश जी के सामने रख देने हैं और जो दीपक जलाएंगे उसके नीचे चावल रख देने हैं और आग के पुष्प भी आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये आग के पुष्प होते हैं, सफेद आग के मिल जाए या नीले आग के मिल जाए, सफेद सफेद आग के मिल जाते हैं तो ज्यादा अच्छा है। भगवान जी पर अर्पण करें, हरी घास अर्पण करें और अगर फल है तो पांच फल भी भगवान जी के सामने रखें, दो फल रख दें और भगवान जी को मोदक का भोग लगाएं। मोदक अगर आप बाजार से नहीं ला पाए तो गुड़ का भोग भी भगवान को लगा सकते हैं। यह सारे सामान आपको भगवान जी के सामने रख देना है। अब आपको क्या करना है वह ध्यान से सुने। एक माला ले लेनी है आपको और आपको एक दंताय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्, इस मंत्र का पुत्र प्राप्ति के लिए, धन प्राप्ति के लिए उपाय करना है, जाप करना है। दूसरा, महाकर्णाय विद्महे वक्रतुंडाय धीमहि तन्नो दंती प्रचोदयात्, इस उपाय से रोग निवारण हो जाता है, शत्रु भय खाता है, आ रही सारी रुकावटें व्याधाएं दूर हो जाती हैं। जो व्यक्ति सच्चे मन से पूरी लगन से इस उपाय को करता है उसकी हर मनोकामना पूरी हो जाती है। अगर आपको साथ में यह सामान मिल जाता है, मीठा पान, नारियल, केला, तो यह भी आपको भगवान जी के सामने रखना है। जब आप जाप कर रहे हो उस समय जाप करते हुए बीच में से उठना नहीं है, जाप करते हुए बीच में से बोलना नहीं है और बिल्कुल शांत मन से एकाग्रचित्त से आपको यह उपाय करना है। यह आप पांच, सात या ग्यारह बुधवार कर सकते हैं, जितने आपकी बस की है।
आप ये मंदिर में कर सकते हैं, घर में कर सकते हैं, जहां पर इच्छा हो आप ये उपाय कर सकते हैं। गर्भवती महिलाएं जिन्होंने गर्भ कंसेप्ट हो चुका है, गर्भधारण हो चुका है, तो वह भगवान जी के सामने नारियल और फल जरूर रखें। और नारियल का जो इसके नारियल के अंदर बीज निकलता है उसको आप ग्रहण कर सकते हैं और नारियल का प्रसाद के रूप में ग्रहण करें। और साथ ही केले का प्रसाद उनके सामने रखें और वह प्रसाद भी आप खा लें। जाप के बाद में प्रणाम करने के बाद में आप ये चीजें झोली में डलवा लें और आपको इसका प्रयोग करें। कुछ ही समय में आपकी मनोकामना, जिनको गर्भधारण नहीं हो रहा उनकी गर्भधारण होगा, जिनको पुत्र चाहिए उनको पुत्र की प्राप्ति होगी। और जिनके शरीर में कोई परेशानी है तो वह थोड़ा सा जल भगवान के सामने जरूर रख दें और मंत्र जाप के बाद में उस जल को पी लें और प्रसाद भी ग्रहण कर लें, तो हर प्रकार की आ रही परेशानियां दूर हो जाती हैं। जब आप ये जाप कर ले तो उसके बाद में आपको गौशाला जाना है। एक चीज का ध्यान रखें कि गौशाला भी आपको जाना है और गौ माता को हरी घास खिलानी है, गुड़ खिलाना है, रोटी खिलानी है। जो आप उपाय करेंगे तो भगवान को हरी घास, हरी दुर्वा जरूर अर्पण करनी है। आपको जो गंगा जल में धोके आप रखी थी, हरी घास के 21 तने या पांच ग्यारह पांच गड्डी बना लें हरी घास की, छोटी छोटी हरी घास की, और वह भगवान को अर्पण कर दें। भगवान विष्णु का आशीर्वाद भी इस दिन ले लें, भगवान विष्णु के सामने भी दीपक जलाएं। तो ये साधारण सा उपाय है, अगर आप इसको करते हैं तो सारे ग्रह ठीक हो जाएंगे। जो भी ग्रहण की अशुभ दृष्टि है वह दृष्टि शुभ होगी और फिर देखना आपको बहुत ज्यादा लाभ मिलेगा। सारी परेशानियां, सारी मुश्किलें दूर हो जाएंगी। आप ये उपाय प्रारंभ कर दें और इस उपाय के करने से जल्दी ही आपको लाभ मिलना भी शुरू हो जाएगा। तो जो भी चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर जरूर करें।